Thought get stuck when the mind is sticky. विचार मन में तब चिपक जाते हैं या अटक जाते हैं जब Mind ज्यादा चिपचिपाहट वाला या तो चिकना होता है। यानी ये कब होता है? घुसपैठिए विचार दिमाग में कब अटक जाते हैं? जब आप थके हुए होते हो, जब आपको रात को नींद बराबर रूप से नहीं आती है, जब आप चिड़चिड़े होते हो, जब आप उदास होते हो, चिंतित होते हो, जब आप रात को बिस्तर में लेटते हो और आपको नींद आती है, इस बीच का पीरियड, उसी तरह से आपकी सुबह नींद खुल जाती है और आप बिस्तर में लेटे रहते हो, उस बीच का पीरियड जिसमें विचार चिपक जाते हैं। कुछ दवाइयां जैसे Steroids, अस्थमा की दवाइयां अगर आप लेते रहते हो तो विचार चिपक जाते हैं। अगर आपने अल्कोहल लिया है तो उसके दूसरे दिन आपका मूड खराब होता है और विचार चिपक जाते हैं। अगर आप एक स्त्री है तो मेंस्ट्रुअल साइकिल में जो हार्मोनल डिस्टर्बेंसेस रहता है तब ज्यादातर विचार चिपक जाते हैं। जब माहौल में अनिश्चितताएं ज्यादा रहती है, जैसे कोरोना था, कोरोना का अंत कब होगा यह अनिश्चित था। कोई कुदरती या मानव सर्जित आपत्ति होती है तब अनिश्चितताएं ज्यादा होती है, उस वक्त विचार चिपक जाते हैं। कुछ ऐसी घटनाएं हमारे साथ होती है जैसे चौंका देने वाली घटना, किसी रिलेटिव का अपमृत्यु, किसी के साथ एक्सीडेंट हुआ हो, तो ऐसी घटना जब हमारे साथ होती है, निजी घटनाएं, तब भी विचार चिपक जाते हैं। और मीडिया रिपोर्ट और CurrentEvents जब होती है तब भी विचार चिपक जाते हैं। अब इसमें मैं थोड़ा ज्यादा बताऊंगा। अभी 14 जून 2020 को ही एक घटना हुई थी। सुप्रसिद्ध फिल्म स्टार स्वर्गस्थ shushantsing का आत्महत्या से निधन हुआ। ऐसे समाचार मीडिया में आए, बार बार आते रहे, मीडिया दिखाते रहे। वरीड Mind, काफी लोगों के वरीड Mind में यह विचार आए, सुशांत सिंह जैसा होनहार जिसने महेंद्र सिंह धोनी का रोल किया, उसमें कितना ज्यादा उसमें आत्मविश्वास रहा होगा। अगर वो आत्महत्या कर सकता है तो मैं भी आत्महत्या जरूर कर सकता हूं। देख, सुशांत बड़ा आदमी था, बड़े लोगों की बड़ी बातें होती है, और उसके 2-3 प्रणय वैफल्य थे। हो सकता है सुशांत की आत्महत्या की वजह प्रणय वैफल्य भी हो। तेरा कुछ है क्या? चिंता मत कर। सुशांत सिंह को लड़कियों की कोई कमी थी क्या? उसको तो कई लड़कियां मिल रही थी, भला वो क्यों प्रणय वैफल्य की वजह से आत्महत्या करेगा? सही बात है, लड़कियों की कमी तो नहीं थी, लेकिन प्रणय वैफल्य तो जरूर था। अरे बड़े लोगों की बड़ी बातें हो सकती है। ऐसा भी कहा जाता है कि किसी ने उसको मार दिया। भैया बड़े लोगों की बड़ी बातें हो सकती है, तू चिंता मत कर। किसी ने उसे मार दिया तो मेरे साथ भी ऐसा हो सकता है ना, मुझे भी तो कोई मार सकता है। तू कोई सेलिब्रिटी थोड़ी ही है, तेरे जैसे को मारने में कोई वक्त क्यों गवाएगा? थोड़ा सोच, तुझे कोई क्यों मारेगा? सुशांत सिंह के साथ हुआ वो मेरे साथ हो सकता है। अरे मुझे भी कोई तनाव कम थोड़ी है, मुझे काफी स्ट्रेस है। देख, तुझे ये सारे सुशांत के समाचार, टीवी पर न्यूज, सोशल मीडिया, ये सब कम देखना चाहिए। ये ज्यादा देख देख कर तू ये ज्यादा सोचने लगा है। तू ऐसा कुछ नहीं करने वाला है, तेरे साथ ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। टीवी और सोशल मीडिया में रिपोर्ट देखना बंद करने से होनी को कोई थोड़े ही टाल सकता है। देख, सुशांत के साथ जो हुआ वो तेरे साथ कतई नहीं हो सकता। और सोशल मीडिया की इफेक्ट तो बहुत ज्यादा हो सकती है। तू ये सब बातें छोड़ दे और इसमें से बाहर निकल जा। मैं ये नहीं मानता, मैं तो ये मानता हूं कि सुशांत के साथ जो हुआ वो मेरे साथ हो सकता है। उतना ही नहीं, मेरे साथ कुछ अनहोनी हो सकती है, मैं आत्महत्या कर सकता हूं, या तो मेरी हत्या भी हो सकती है, कल जाके कुछ भी हो सकता है, मैं कुछ भी कर सकता हूं। चल ऐसी बातें सोचना छोड़ दे, तेरे साथ कुछ नहीं होने वाला है जो सुशांत के साथ हुआ, तो बिल्कुल सेफ है, तू फालतू की चिंता मत कर। तो क्या करना चाहिए हमें?
ऐसे वक्त में मीडिया, टीवी ये देखना बंद कर देना चाहिए। हमें सुझाव तो यही दिए जाते हैं कि मीडिया का, टीवी का इस्तेमाल कम कीजिए, CurrentEvents मत देखिए। लेकिन मैं आपको कुछ और सुझाव देता हूं। आप टीवी, मीडिया, सोशल मीडिया भी एंजॉय करते रहिए और ऐसे विचारों से, ऐसे विचारों को अटकने से भी दूर रहिए। ऐसा सुझाव हमारे पास जरूर है और इसके लिए देखते रहिए आप हमारा अगला एपिसोड। हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।